अमीद स्याज साब आप मैदानी उत्रने वाला है तो खुदागे लिए इन लोकों का भिजली बिल गरीब गुर्बात को माफ करो जिसको दो दो लाख पिचास पिचास अजार रपीया है वो मलाजम ठीक है तो ये मसाफर बिचारा कहां जाएंगे दिन बर काम इखुदागे ये नहीं बनता हमारे पास कांगडी या कांगडी की लडाई दोज़त के आग साथ नहीं कार सकती मकाबला अलबता मसाबर गरीब बुड़ा ये देखो ये पौने 800 रपीया नहीं बार सकेंगे खुदागे समड़े अगर घुर्बत है नहीं बार सकेंगे खुदागे लिए मोदी साब जयें अब मैदान उतने वाला गरीबों बर नजर रहमगी कर हमारे साथ अंसाफ करो हमें रात का खाना नहीं बनता है हम कहां से ये बिजली बिल बरेंगे बचों नहीं पाल सकता है जो खाना नहीं मिलता तो बिजली बिल माफ करो हमें अंसाफ करो बिजली बिल माफ करो हम अपना आयाल के लिए खाना नहीं बनता रात को कोई मजदूरी नहीं है कोई कुछ नहीं हमारे पास हम शमाज लाएंगे हम जंगर से दिनी लाएंगे पराना वकित में जो करते थे वो करेंगे उसकर आपकी मर्धिया हम गरीबी लोगों को सताना यह से निकालना आता है यह तो बिजली माफ करो हमें वागर माफ नहीं करेंगे फिर अठाओ तार पौल हम उठाकार जाएंगे जमाकार का आपको रोड में ले जाओ हमाई जरूरत नहीं हमारी थागत यह नहीं है कि अर्वी जां तो बाद एक एकसो रुपयो इंग विजल का इलकार निचादे भी विजली ये आमनी देसकता है अम दे आतमा मात्याम आराय पास कुछ भी नहीं है फसल नी बंत और का चीज नी बंती है रोज आमनी फ्युश्च नी देसकता है अपना तार भी उठा ले जाओ और अपना पॉल भी ले जाओ अमने काई जरूर की यहां वो पहलो तुमाना में जिसरा गुदारू करन सब्सक्रा बती शती बाल का तेल की बैस जेंगा शेमी नाम इतर रहता है यह जंगल में बसांग पारफ साफ का मैं बहुत शुकर गुद हों कि हमारे अकांडिया लाकों में आप लोगों ने तश्रीफ लाए कि इतनी मुश्कलात हैं यहां के लोग गरीबों को कोई भी पावर की बिजली बिल बरने ही सकते हैं आज तार उठाएंगे हम दो बतिया जलाते हैं हजार रुपे आमें पढ़ जाता है किसी भी हाले मे बोलते हैं यह नहीं बरेंगे तो हम तार उठा ले जाएंगे कहां से लाएगा बिलकुल गरीब हैं यहां के लोग यहां के लोग नहीं बिजली बर सकते हैं बिलकुल बेशक इसमें कोई शक नहीं है जो अन्साफ के साथ होगी बिल हम बर देंगे बरना है बिजली तो क्या करेंगे किसी के पास एक बक्रीया ख़ए एक है और बहुर दो भाड़ेगा कि कौ अ हम कर लाएंगें कोट में ले जाएंगे ले जाओ हमें कोट में कोई शाहिएंगे असमें ले जा सकते हैं charging जिनाबाद अलाम आलेकुम ये मीडिया वाला अजरात का बहुत बहुत शुक्रिया हमारा इस जंगल में वे हमारा ये के साया है अगर बीजेपी सरकार दबारा मैदान में उतरने वाली है तो देखो ये गरीब मसाफर लोग है इनगी बीजली बिल बिल कल माफ करो छे मीना ये लोग करने के लिए खुदा के लिए कुछ नहीं बनता बड़े बड़े बाच्छूं के साथ टक्रा करते हैं हमारे पास कांगडी की लडाई दोज़त के आगे साथ नहीं कर सकती मकाबला अलबता मसाफर गरीब बुड़ा ये देखो ये पौने 800 रपी या नहीं बार सकेंगे शाला मगर हम कभी वोट नहीं देंगे बीजे पी को अगर बीजे पी दुबारा एक्षिन लेती है वोट मेदाने उतरने वाली आए तो गरीबों मसाफरों का ये बिजली बिल खुदा के लिए माफ करो अमीद शाज साब आप मैदाने उतरने वाला है तो खुदा के लिए शाज पचास पचास अजार रपिया है वो मलाजम ठीक है तो ये मसाफर बिचारा काई जाएंगे दिन वर काम इखुदा के लिए नहीं बनता शाज साब आप मैदाने उतरने वाला है तो खुदा के लिए इन लोकों का भिजली बिल गरीब गुर्बात को माफ करो जिसको द सलावलेकुम आप नाज़ीन आप देख रहे हैं ग्रोइंग कश्मीर और मैं हूँ आपका मेजबान आरिफ कसाना जी नाज़ीन बिजली बिल में आए दिन इजाफा होते जा रहा है और जमु कश्मीर के लोग अगर हम अलग अलग जला की बात करें तो अलग अलग जला में लोग सरापा इतिजाज हैं और आज भी जला गांदर बलका च्छतरगुल इलाके के पहाड़ी इलाके के लोग जो हैं वो आज सड़कु पे उतराए हैं और इतिजाज कर रहे हैं कि आए दिन बिजली फीस में जो है इजाफा होते जा रहा है और हम बी पील कडिगरी के लो अठा करके ले जाए है इस तरीके के आज के इन लोगों का कहना है हमारे साथ च्छतरगुल इलाके के सरपंज मौजूद हैं इनसे बात करने की कोश्च करेंगे कि आखिर लोग जो हैं आज सड़कु पे उतर आए हैं और अपनी तमाम बिजली बिल जो हो लेकर सामने आगे देखिए अरफ साब अनफार्चनेट गूर्रमेंट ने जो एक एकदाम उठाया यहां पे बिल जी डिपार्टमेंट के एक ट्रेक डाउन जलत रहा है हर जगा में इतारे उठाए जा रही हैं लोगों को रास्मिट किया जा रहा है बत्किस्मिती से यह कहना पड़ता है कि यहां पे लोगों के पास रोजगारी नहीं है लोगों के पास वो वसाइल नहीं कि इतनी महिंगी तेदात में बिजली की फीस अदा करें तो आज यह च्छतरगुल से इतजाज चुरू है यह एक अंदोलन की शकल अख्तियार करेगा हम इसमें में वर्काउट कर रहा हूं में सुनमार्क से लेकर नागबल तक हम एक बहुत बड़ा इतिजाज करने वाले हैं बिजली डिपार्टमेंट के खलाफ और सब से ज्यादा सब डिविजिन कंगन जो है इसमें हर मीनी के बाद एक सो रुप्या चड़ता है बसके जिए यह कहना पड़ता है कि डिपार्टम की तरफ अगर देखा जाए तो उसके पास से वो डबल यानि ट्रबल की तेदाद में पैसे वसूले जाते हैं अगर यही गरीब राशिन स्टोर पे गरीब है तो बिजली के लिया से यह खुद कफील और अमीर कहां से आ गया यह गोर्मिट के लिए एक सवाल या निशान है मैं गोर्मिट से यह रुक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप एक क्रेटेरिया बनाएए जो की बाजबता बीपेल करेटेरिया बनाएए ताकि यह जो लोग है यह बिजली फीस अदा कर सकें इस वक्त जो बिजली फीस इन पर आठ सो एक हजार हो चुकी है मैं आज आपके मा तो उठा के ले जाएए आज हम अलल एनान ये काना चाहते हैं कि हम आंदोलन करेंगे हम सड़कों पर निकलेंगे हम सड़कों पर निकलेंगे कि आप अपना ये जो स्ट्रक्शर है इसका बिजली का ये वापस ले जाए हमारे गरीब लोग बिजली फीस अदा कर नहीं सकते ग विल्जी जो है किस तरह लोगा अदा कर सकते हैं अगर में म्हाकमा भी और बिल्जी से ये गुजारश करना चाहता हूं कि आप एक क्रीटेरिया बनाईए उस और क्रीटेरिया को फालू करते होएं अगर आप मनासुथ तरीके से बीजी फीश रखते हैं तो गरीब लोगों के पास जितनी कुझाश है उतनी हम अदा कर सकते हैं मैकमा भी चलेगा और गरीब हवाँ आज आपके मादिम से में कहा देना चाहता हूं कि हम सब विजन कंगन एक बहुत बड़ा इतिजाज करने जा रहे हैं जिसमें नारा नाग वांगत पुशकर और सौनमार्क से लेकर यहां तक जितने भी गरीब लोग हैं हम अकठे होंगे और हम दिन रात वहां बैठेंगे जब तक सरकार अपना फैसला वापस नहीं लेती तब तक हम बैठेंगे आज हमने ट्राइक के तो रपी किया है हजारों की देदात में लोग जमा हुए हैं जब बड़ा भी बिल आती है इसलिए सरकार को सोचना पड़ेगा और इन गरीब बावाब के साथ इनसाफ करना पड़ेगा